दोस्तों अगर आप भी चाहते हो कि रोहित शर्मा दूसरे टेस्ट में ओपनिंग करें तो इस वीडियो को तुरंत लाइ कीजिए भारत और आस्ट्रेलिया के बीच एडिलेड टेस्ट में भारत ने रोमान चक जीत हासिल की है इस जीत के साथ ही भारत ने टेस्ट सीरीज में बर्त बना ली है इस जीत के साथ साथ टीम इंडिया के सामने एक बड़ी मुसीबत आ गई है इस मैच में भी टीम के सलामी बल्लेबाज कुछ खास नहीं कर सके है जिस वज़े से एक बार फिर से रोहित्स शर्मा को सलामी बल्लेबाज के रूप में अजमाने का प्रयोग किया जाएगा दोस्तों आपको क्या लगता है रोहित्स शर्मा को कौन से नंबर पर बैटिंग करनी चाहिए नीचे कमेंज सेक्षन में अपना जवाब दीजिए रोहित्स शर्मा वन अड़े क्रिकेट में वर्तमान में दुनिया के सबसे ज़्यादा ओसत वाले सलामी बल्लेबाज है वर्ल्ड क्रिकेट में कम से कम 50 पारियां खेलने वाले ओपनर्स में रोहित्स शर्मा की ओसत सबसे ज़्यादा है वह 54.39 की ओसत के साथ इस सूची में पहले नंबर पर है दूसरे नंबर पर दक्षिन अफ्रीका के सलामी बल्लेबाज हाशिम अमला है जिनकी ओसत 50.110 की है रोहित का बला सफेद गेंद क्रिकेट में पिछले कुछ समय से काफी अच्छा चल रहा है और आस्ट्रेलिया की पिछ रोहित को बहुत रास आती है रोहित वन अड़े क्रिकेट में आस्ट्रेलिया में 50 की ओसत से रन बनाते है वहीं टेस्ट मैच में उनकी ओसत 28.83 की है लेकिन इसमें भी उन्होंने चार इनिंग में छेठे नमबर पर बल्ले बाजी की है छठे नमबर पर बल्ले बाजी करने का मतलब है कि ज्यादातर समय उन्हें टेलर इंडर के साथ बल्ले बाजी करनी पड़ी है ऐसे में रोहित की performance उनके इस record पर जज नहीं की जा सकती अगर रोहित को Australia के खिलाफ Taste Series ने ओपनिंग करने का मौका मिलता है तो वे ज़रूर धमाल मचाएंगे Waste Indies के खिलाफ Taste Series के दोरान खुद रोहित ने यह बयान दिया था कि वे टेस्ट में भी बतौर ओपनर खेलने को तैयर है अगर शुरूवाती एक दो मैचों में भारतिये सलामी बल्लेवाज कुछ कमाल नहीं दिखा पाते तो भारत को बिना देर की एरोहित शर्मा को बतौर ओपनर एक मौका दे दिया जाना चाहिए